नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं। मैं हूं rajmohan tiwari। इस वक्त की बड़ी खबर RRB ntpc protest से जुड़ी हुई है। आपको बता दें, 24 जनवरी को Rrb ntpc protest शुरू हुआ था राजेंद्र नगर टर्मिनल पटना। वहां पर तमाम रेलवे के अभ्यर्थियों ने रेलवे में गतिरोध पैदा किया अपनी मांगों को लेकर, और उसके बाद रात में पुलिस ने वहां पर लाठी चार्ज भी किया था। चार रेलवे के छात्रों को पुलिस द्वारा गिरफ्तार कर लिया गया था पटना से, और उसके बाद ये मामला अब कोर्ट में पहुंचा था। कोर्ट में आज दोपहर एक बजे सुनवाई हुई और उसके बाद दोबारा सुनवाई शाम चार बजे हुई, जिसमें ये खबर निकलकर सामने आ रही है कि जो चार अभ्यर्थी थे रेलवे के, जिन्हें गिरफ्तार किया गया था, उन्हें जमानत डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने नहीं दी है, यानी अभी वो पुलिस हिरासत में ही रहेंगे। ये बड़ी खबर हम आप तक पहुंचा रहे हैं। रेलवे के अभ्यर्थी जो गिरफ्तार हुए थे वो अभी जेल से बाहर नहीं आएंगे। आपको बता दें, जिस प्रकार से प्रोटेस्ट ये हुआ था और ये जब मामला उछला, उसके बाद रेलवे ने RRB NTPC सीबीटी टू की परीक्षा और ग्रुप डी सीबीटी वन की परीक्षा स्थगित कर दी। कई मंत्री और नेताओं ने इस पर बयान दिए। बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री और वर्तमान राज्यसभा सांसद सुशील कुमार मोदी ने खुद वीडियो बनाकर ये कहा था कि छात्रों पर जो मुकदमे किए गए थे उन्हें वापस ले लेना चाहिए, जो शिक्षकों पर मुकदमे किए गए हैं उसे भी वापस ले लेना चाहिए। यहां तक कि बिहार की सरकार में शामिल जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह ने भी खुलकर कहा था कि शिक्षकों पर और छात्रों पर कोई कोई भी मुकदमा नहीं होना चाहिए, जो भी मुकदमे किए गए हैं उन्हें वापस ले लिया जाना चाहिए। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। अब ये मामला कोर्ट में है, सरकार के हाथ से बाहर हो गया है। अब कोर्ट ने फिलहाल जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है उसने इन छात्रों को जमानत नहीं दी है। अब ये छात्र, उनके जो परिजन हैं, वो जो उच्च न्यायालय है पटना, वहां जाएंगे, वहां पर याचिका दायर की जाएगी ताकि इन्हें जमानत मिल सके। मामला थोड़ा और पेचीदा इन छात्रों के लिए हुआ है जो गिरफ्तार हुए हैं। अब इनकी आगे क्या कुछ होगी बातें वो हम आप तक जरूर पहुंचाएंगे, लेकिन फिलहाल थोड़ी सी भी राहत इन अभ्यर्थियों को मिलते नजर नहीं आ रही है। केवल नेताओं के द्वारा बयानबाजी की गई ताकि आंदोलन को रोका जा सके। आंदोलन रुक गया, लेकिन इन छात्रों पर जो मुकदमे किए गए थे उन्हें वापस नहीं लिया गया। और अब ये छात्र कोर्ट में पहुंचे हैं, जहां पहली सुनवाई में इन्हें झटका लगा है, इनकी जमानत याचिका खारिज कर दी गई है। अब पटना हाई कोर्ट पर ही इन छात्रों का, इनके परिजनों का भरोसा होगा। देखते हैं अब पटना हाई कोर्ट में जब ये मामला जाता है तो क्या कुछ सुनवाई होगी, वो भी अपडेट हम आप तक जरूर पहुंचाएंगे। आप बने रहिए Live Bihar के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।